Hello guys and welcome to codes.soabism। हम हमारी वीडियोस में यहाँ पर मेमोरी के बारे में पढ़ रहे थे और मेमोरी में हमने देखा कि डायनामिक memoryallocation होती है और डायनामिक memoryallocation में बहुत सारे फंक्शंस होते हैं जैसे malloc, calloc, free function भी हमने देखा था जो फ्री करने के लिए यूज आता है। हम अपने मेमोरी को रिलीज कर सकते हैं फ्री फंक्शन का यूज करके। तो calloc क्या होता है और malloc होने के बाद आपको calloc की क्या जरूरत पड़ गई? Calloc आपका क्या होता है मैं बताता हूँ। Calloc फंक्शन होता है कंटिगुअस एलोकेशन, ठीक है, एक के बाद एक को हम बोलते हैं कंटिगुअस, और यही calloc फंक्शन होता है। और calloc फंक्शन में होता क्या है, calloc in C is used to dynamically allocate the specified number of blocks of memory of the specified type. Calloc भी डायनामिकली एलोकेट कराने के ही काम आता है और ये specified number of blocks of memory करा देता है ऑफ स्पेसिफाइड टाइप। इसका मतलब ये है कि आप इसमें क्या करोगे, इसमें आप एक बहुत बड़ा ब्लॉक नहीं बनाते, इसमें बहुत सारे ब्लॉक्स बन जाते हैं और जितने ब्लॉक्स आप चाहते हो उन सबको एक साथ क्लब करके एक मेमोरी बनती है और ये आपके एरे टाइप की होगी। ऐसा मानो एरे में कैसे होता था आपको पता है, एरे में कंटिगुअस मेमोरी लोकेशंस पे हमारे ब्लॉक ऑफ मेमोरी सेव हो जाती थी और वैसे ही इसमें भी होता है। ये बिल्कुल एरे जैसे ही आप अज्यूम करो कि एक के बाद एक छोटे-छोटे ब्लॉक्स बन जाते हैं और वो सारे कंटिगुअस फॉर्म में होते हैं और आप इसे भी किसी भी टाइप में बना सकते हो। तो होगा क्या, it initializes each block with the default value 0। इसमें ये डिफरेंस होता है, ये सारे ब्लॉक्स को 0 डिफॉल्ट वैल्यू से इनिशियलाइज कर देता है। तो हमने calloc में और malloc में डिफरेंस समझा कि malloc जो होता है वो एक बड़ा ब्लॉक ऑफ मेमोरी बना देता है और जो हमारा calloc होता है वो छोटे-छोटे ब्लॉक्स ऑफ मेमोरी बनाता है जो किसी भी एक टाइप की होगी, किसी भी डेटा टाइप की होगी। हम अभी देखेंगे ये कैसे होता है। हम सिंटैक्स देखते हैं। सिंटैक्स में क्या है, ये भी एक पॉइंटर में ही डलता है, हम इसे भी वैसे ही करके बनाते हैं। अगर हम इंटीजर टाइप की मेमोरी एलोकेट कराना चाहते हैं तो हम इंट स्टार पीटीआर करेंगे और हम फिर कास्ट टाइप भी करेंगे, क्योंकि ये जो हमारा calloc फंक्शन होता है ना, ये भी एक वॉइड पॉइंटर रिटर्न कर रहा होता है। वॉइड हमारा एक डेटा टाइप होता है और उस डेटा टाइप को आपको चेंज करना होगा उस टाइप में जिस टाइप में आप अपनी मेमोरी को चाहते हो। तो यहाँ पर हम इंट स्टार कर देते हैं। अगर कैरेक्टर को कराना चाहते हो तो आप कैर स्टार कर दोगे और और उस पीटीआर में आप असाइन कर दोगे, क्योंकि ये भी एक पॉइंटर वैल्यू होती है। ये malloc से बिल्कुल सेम होता है, बिल्कुल malloc जैसे ही सारा काम होता है इसमें भी। बस इसमें होता क्या है, आप इस सिंटैक्स को देखो, आप लिखोगे calloc, आप बस m की जगह c लिख दोगे और इसमें क्या करोगे, पहले n लिखोगे और फिर डेटा टाइप का साइज लिखोगे। N आपका क्या रिप्रेजेंट करता है, आपको लिखना है तो इस चीज को लिख लो।
एन का मतलब होता है नंबर ऑफ ब्लॉक्स, ठीक है, जितने आपको ब्लॉक्स चाहिए। और डेटा साइज, डेटा टाइप का साइज क्या होगा, आपका जो भी डेटा टाइप है ना उसका क्या साइज है। तो अगर आपको नहीं पता तो आप साइज ऑफ ऑपरेटर लगा लो। इस एग्जाम्पल को देखो आप, इस एग्जाम्पल में क्या है, हमने पीटीआर में डाला इंट स्टार करके, मतलब टाइप कास्ट करके इंट टाइप में calloc की वैल्यू को। calloc क्या बोल रहा है, calloc में पाँच ब्लॉक्स बनाओ जो जिनका साइज क्या हो, उनका साइज होना चाहिए चार। तो चार साइज के पाँच ब्लॉक्स बनेंगे। तो इसमें जो ये जो calloc है ये भी ट्वेंटी बाइट्स की मेमोरी बना रहा होगा। तो ट्वेंटी बाइट्स की मेमोरी तो बना रहा है, लेकिन ये एक बड़ा ब्लॉक नहीं है, ये छोटे-छोटे पाँच ब्लॉक हैं जिनका साइज है चार चार बाइट। इसे आप एरे से कंपेयर करने की कोशिश करो तो आपको बहुत अच्छे से समझ आएगा। ये डायनामिक memoryallocation है calloc को यूज करके, ये डायनामिकली एलोकेट होता है। और इसमें भी ये कॉन्सेप्ट होता है कि अगर हमारा स्पेस इनसफिशियंट है तो एलोकेशन नहीं हो पाएगा और वो नल पॉइंटर रिटर्न कर देगा। तो पीटीआर में क्या सेव हो जाएगा, पीटीआर, पीटीआर में सेव हो जाएगा नल। और नल मतलब क्या होता है, नल मतलब ये होता है कि ये कोई स्पेसिफाइड एड्रेस पे पॉइंट ही नहीं कर रहा, ये किसी एक स्पेसिफाइड एड्रेस पे पॉइंट नहीं कर रहा पॉइंटर। तो इस चीज को अभी हटा देता हूँ और ये पॉइंट आपको समझ आ गया होगा। और pointer will hold the address of the first block, ये भी चीज इंपॉर्टेंट है कि ये जो पॉइंटर है ये, ये भी बेस एड्रेस को ही सेव कर रहा है, लेकिन हमें पहले से ही पता है कि हमारा एक इंटीजर टाइप की वैल्यू जाने वाली है और हमारा जो फर्स्ट ब्लॉक है उसी को ये पॉइंट कर रहा होगा। उसमें भी यही कॉन्सेप्ट होता है, बस वो फर्स्ट बाइट को कर देता है और वो भी बेस एड्रेस ही होता है इसका, और ये भी बेस एड्रेस होता है। हमारे जो पाँच ब्लॉक्स बनेंगे उसमें जो फर्स्ट ब्लॉक है उसे पॉइंट कर रहा होगा हमारा ये पीटीआर। तो calloc का मतलब आप समझे, calloc थोड़ा डिफरेंट होता है मैलॉक से। calloc यूज कैसे करते हैं ये दिखाता हूँ। ये बिल्कुल सेम प्रोग्राम है जो हमने लास्ट बनाया था, बस मैं calloc का यूज करके वही सारे काम करवा रहा हूँ। इसमें हम क्या कर रहे हैं, S T D L I B dot H include कर रहे हैं, S T D I O dot H include कर रहे हैं। मैं हाईली रिकमेंड करूंगा, अगर आपने मैलॉक नहीं पढ़ा है तो ये वीडियो ना देखो, पहले मैलॉक को पढ़ो फिर calloc को पढ़ो। अब calloc क्या होता है, calloc में क्या होता है, और मैलॉक की वीडियो हमारी लास्ट वीडियो है इस प्लेलिस्ट की। और मैं ये सारी चीजें इसलिए बता रहा हूँ कि रैंडमली हो सकता है किसी ने आके ये वीडियो देखी हो और उसे मैलॉक के बारे में नहीं पता ठीक से, तो मैं इसीलिए आपको बार-बार बता रहा हूँ कि मैलॉक आपको पढ़ना जरूरी है, पॉइंटर पढ़ना जरूरी है, पॉइंटर अरिथमेटिक पढ़ना जरूरी है। ये कॉन्सेप्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है आपके डायनामिक memoryallocation के लिए। अब फिर आप देखो यहाँ पर मेन फंक्शन में क्या हो रहा है, हमने एन बना दिया इंटीजर और फिर बोला enter the number of elements you want in the array, और फिर हमने उसे स्कैन करा लिया। फिर वही चीज करी है हमने पीटीआर बनाया है। यहाँ पर भी हम ये चीज कर सकते थे, हम इंट एरे करके यहाँ पर एन कर देते तो ये एक एरे बन जाता। लेकिन एरे क्या करता है, एरे जाके बैठ जाता है और हमें बिठाना नहीं है उस मेमोरी पे, हमें डायनामिकली एलोकेट करानी है। तो ये एरे हम नहीं बनाएंगे और calloc का यूज करके उसी मेमोरी पे हम अपनी वैल्यूज को सेव कराएँगे। तो यहाँ पर मान लो पाँच आपने एंटर कर दिया, पिछली बार यहाँ पर हमने चार से समझा था इस चीज को, लेकिन इसमें अभी मान लो आपके जो यूजर है उसका मन हुआ कि पाँच हमें चाहिए एलिमेंट्स, तो उसने पाँच एंटर कर दिया। अब क्या होगा, हमने इंट स्टार पीटीआर किया, आप इस चीज को यहाँ भी कर सकते हो, मैं फिर से ये चीज बता रहा हूँ। आपने पीटीआर बनाया और उस पीटीआर में सीधा असाइन कर दिया एक, एक पॉइंटर वैल्यू। वो क्या पॉइंटर वैल्यू है, हम calloc यूज करके एक डायनामिकली एलोकेट करा रहे हैं मेमोरी, जिसमें एन ब्लॉक्स ऑफ मेमोरी होगी और उन एन ब्लॉक्स का साइज होगा साइज ऑफ इंट, मतलब पाँच अगर एंटर किया है तो पाँच ब्लॉक्स बन जाएँगे जिनका साइज होगा फोर। तो बीस बाइट्स की मेमोरी ये calloc हमें देगा, जिसमें वो पाँच छोटे-छोटे ब्लॉक हमें देगा। और हाँ, ये एक वॉइड पॉइंटर रिटर्न करता है, तो उसे हम टाइप कास्ट कर देंगे इंट टाइप में। तो अब ये हमारी इंटीजर वैल्यू स्टोर करने के लिए तैयार हो चुका है, रेडी हो चुका है। अब ये क्या बोलेंगे हम, इसमें आप पाँच इंटीजर वैल्यूज डाल दो। ये आप for loop, same for loop है हमारी लास्ट वीडियो जैसा ही, और उस फॉर लूप में भी यही हो रहा था कि हम क्या कर रहे थे, ये फॉर लूप एन टाइम्स चलेगा और क्या बोलेगा, आप डी रेफरेंस करो P T R plus I. P T R plus I मतलब पॉइंटर अरिथमेटिक, पॉइंटर अरिथमेटिक को यूज करके पीटीआर मतलब base address, PTR plus I अगर वन होगा, अगर जीरो होगा तो बेस एड्रेस, अगर वन होगा तो मतलब बेस एड्रेस के आगे वाली जो वैल्यू है वो, वहाँ पर जो वैल्यू है, क्योंकि हम डी रेफरेंस ऑपरेटर का यूज कर रहे हैं, अगर बस पीटीआर प्लस आई बोलते तो उसे हम एक एड्रेस बोलते हैं, लेकिन अगर स्टार पीटीआर प्लस आई बोलते हैं तो उसे हम डी रेफरेंस कर रहे हैं, मतलब उस पर वैल्यू को हम चेंज कराना चाहते हैं और उस वैल्यू को हम आई प्लस वन मतलब one two three four five कराना चाहते हैं। हर आइट्रेशन के लिए ये बढ़ता जाएगा, फर्स्ट आइट्रेशन में वन होगा क्योंकि आई की वैल्यू जीरो होगी, और सेकंड आइट्रेशन में one plus one, third iteration में टू प्लस वन, और ऐसे ही ये बढ़ता रहेगा। अगर आप एन की वैल्यू फिफ्टी कर दोगे ना तो ये भी फिफ्टी वैल्यूज आपकी प्रिंट करा देगा। मैं अभी, अभी आपको दिखाऊँगा भी ये सब। अब क्या होगा, प्रिंट एफ, हम क्या बोलेंगे, the elements of the array are, हम सीधा प्रिंट करा देंगे वो सारे एलिमेंट्स, क्योंकि हमने डाल दिए वो सारे एलिमेंट्स और उन्हीं एलिमेंट्स को हम प्रिंट करा रहे हैं, तो वो सारे प्रिंट हो जाएँगे कॉमा लग के। और फिर हम फ्री पीटीआर यूज कर रहे हैं, फ्री पॉइंट, फ्री पीटीआर मतलब हम फ्री कराना चाहते हैं, हम ये जो मेमोरी हमने बनाई थी इसे आप फ्री करना चाहते हो, इसे आप मतलब रिलीज करना चाहते हो, और इसको रिलीज करने के बाद हम we can write more code, हम उसी मेमोरी को अलग-अलग कामों के लिए यूज कर सकते हैं, हम उसी मेमोरी को बार-बार यूज करते हैं। और अगर इंटीजर आपने एक एरे बनाया होता तो वहाँ पर वो मेमोरी बार-बार यूज नहीं हो सकती। और यही कॉन्सेप्ट होता है डायनामिक memoryallocation का। और अब मैं इसको रन कराकर आपको दिखाता हूँ कि calloc से भी ये सारे काम हो सकते हैं, मैलॉक से भी हो सकते हैं, calloc से भी हो सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे उसे आप यूज करो। मैलॉक में क्या होता है, एक बड़ी ब्लॉक ऑफ मेमोरी होती है, calloc में क्या होता है, छोटी-छोटी ब्लॉक्स ऑफ मेमोरी होती है जो मिलके एक बहुत बड़ा इंटीजर एरे बना देती है। एरे टाइप का एक डेटा स्ट्रक्चर होता है ये। हम आगे अगर आप, आप अच्छे से डेटा स्ट्रक्चर्स पढ़ने जाओगे ना तो आप देखोगे हम लिंक्ड लिस्ट बनाएँगे।
एरे की जगह हम लिंक लिस्ट बना रहे होंगे और लिंक लिस्ट के लिए हम ये डायनामिक memoryallocation का ही यूज करते हैं। और वो कॉन्सेप्ट अभी आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन अगर आप डेटा स्ट्रक्चर्स पढ़ोगे तो वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और ये आपको, आपने अभी पढ़ा हुआ है तो जब आप पढ़ोगे उस चीज को तो आपको बहुत एडवांटेज मिलेगा, बहुत अच्छे से समझ जाओगे, क्योंकि यहाँ पर आपने डायनामिक memoryallocation को समझ लिया है। और अब देखो यहाँ पर enter number of elements you want in the array, तो आप कर दो, यहाँ पर आप 5 कर दो तो आपके 5 एलिमेंट्स आ गए। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, अगर आप वैल्यूज ना डालो यहाँ पर, यहाँ पर आप इसे कमेंट करके रन कराओगे तो क्या होगा, 0 आनी चाहिए वैल्यूज। तो हमने इसे फिर से रन कराया तो आप फिर से इसे 5 डाल दो, लेकिन अब आपकी वैल्यू 0 प्रिंट हुई है क्योंकि आपने calloc का यूज किया है। मैलॉक में ट्रैश वैल्यूज होती है, calloc, calloc में आपकी 0 हो जाती है डिफॉल्ट वैल्यू। तो यही आपका कॉन्सेप्ट था। मान लो अगर मैं इसे फिर से रन कराऊं और मैं बोलूं कि आप यहाँ पर बहुत ज्यादा नंबर ऑफ एलिमेंट्स चाहते हो, यहाँ पर मैं 50 कर दूं, ठीक है, तो आपकी 50 नंबर्स भी प्रिंट हो जाएंगे। तो आई होप आपको डायनामिक memoryallocation में calloc फंक्शन का यूज करना अच्छे से समझ आया हो। calloc का मतलब होता है कंटिगुअस एलोकेशन, उसमें इनिशियलाइज होती है डिफॉल्ट वैल्यू 0, और ये होता है छोटी-छोटी ब्लॉक्स ऑफ मेमोरी बनाने के लिए। और इसे भी हम बिल्कुल सेम तरीके से यूज करते हैं, इसमें सब कुछ सेम होता है। अगर इनसफिशिएंट मेमोरी होगी तो नल पॉइंटर रिटर्न हो जाएगा। नल यहाँ पर एन यू एल एल बड़ा होता है, ये चीज आपको हमेशा याद रखनी है। नल एक कीवर्ड होता है जिसका मतलब हमारा कंपाइलर खुद समझ जाता है। तो ये हमारा calloc का कॉन्सेप्ट था। फ्री फंक्शन को हम पढ़ चुके हैं, मैलॉक फंक्शन को हम पढ़ चुके हैं, और नेक्स्ट वीडियो में हमारी हमें रीएलॉक फंक्शन को पढ़ना है। और रीएलॉक फंक्शन एक और बहुत अमेजिंग फंक्शन है जिसमें हम अपनी मेमोरी को बढ़ा कम बढ़ा भी सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। अभी तक हमने फ्री करना सीखा, लेकिन अब हम बढ़ाना या फिर कम करना सीखेंगे रीएलॉक का यूज करके। तो आप वो वीडियो जरूर देखना, नेक्स्ट वीडियो में हम रीएलॉक को पढ़ेंगे। तो गाइज ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो और आपको चीज़ें समझ आई हो तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना यार मेरे चैनल को, कमेंट करना, उससे मेरा मोटिवेशन बढ़ेगा। और मैं आपको मिलता हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में जिसमें मैं रीएलॉक फंक्शन को आपको पढ़ाऊंगा। तो guys thank you and keep supporting.